बात करेंगे। चलो बात करते हैं Q2 card quadrants के कैटेगरी की। तो सबसे पहला डिफरेंस समझते हैं। जनरली मैं आपको पहले quadrant one two three four में पहले डिफरेंस बताऊँगा और फिर Q2 category के बारे में बताऊँगा। जनरली फोकस हमारा Q2 category रहेगा। ऑथराइजेशन के लिए कैसे आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ ऑथराइजेशन के लिए क्या करना पड़ता है। Q2 category में ऑथराइजेशन मस्ट है, विदाउट ऑथराइजेशन कोई भी प्रोडक्ट आप नहीं बेच सकते। हम लोगों ने अभी तक Q3 और Q4 में काम तो करके देख लिया, Q3 के भी प्रोडक्ट अपलोड किए और Q4 के भी, फिर भी हम लोग एक समरी के तौर पे समझ लेंगे Q1, Q2, Q3 और Q4 में। Q1 का कोई भी प्रोडक्ट हो, यदि प्रोडक्ट Q1 का हुआ, कैटेगरी आएगा Q1। जैसे कि कार, कार्स, इलेक्ट्रिक कार हो कोई भी, मतलब ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। अब इसमें क्या होता है Q1, ये क्या है Q1 category. जो भी कैटेगरी Q1 में हो, मान लीजिए आज एलईडी लाइट हम लोग देख रहे हैं, एलईडी लाइट किसमें है Q3 में है। कल जेम का कोई रूल बदलता है और एलईडी लाइट को Q1 में शिफ्ट कर दिया तो भी एलईडी लाइट के लिए रूल यही हो जाएगा। यहाँ पे मैं कार का कैटेगरी के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, मैं एग्जाम्पल के तौर पे कार बता रहा हूं। जो भी कैटेगरी Q1 से बिलोंग करेगा उसके बारे में रूल बता रहा हूं। तो यह है Q1 category. Q1 category में रीसेलर को एंट्री नहीं है, कोई भी रीसेलर यहाँ पे नहीं अपना प्रोडक्ट नहीं बेच सकता। अभी देखो सब ओईएम बेच रहा है, रीसेलर को एंट्री ही नहीं है, ठीक है। सिर्फ यहाँ पे प्रोडक्ट कौन बेच सकता है, ओईएम। अभी मेरे पास महिंद्रा कंपनी कंपनी का पुणे का डीलर है, मैं महिंद्रा कंपनी का मेरे पास बड़ा डीलरशिप है, पूरे पुणे में महिंद्रा कंपनी का डीलरशिप सिर्फ मेरे पास है पुणे में। तो मैं क्या जेम पे कार बेच सकता हूं, हाँ कि ना?
नहीं,
क्यों? मेरे पास तो डीलरशिप है।
क्योंकि आप ओईएम नहीं हो, आप डीलर हो, आप रीसेलर हो।
यस, डीलर हूं मतलब किसी से मैं खरीद के ही तो बेच रहा हूं, महिंद्रा से खरीद रहा हूं और बेच रहा हूं, तो मैं क्या हो गया, रीसेलर हो गया, ओईएम नहीं हूं। मैं यहाँ पे बात क्या कर रहा हूं, ओईएम की, कि मैं सिर्फ ओईएम ही बेच सकता है, रीसेलर नहीं बेच सकता। बराबर, समझ में आ गया Q1 category. आते हैं Q2 category. जैसे Q2 category में पूरा IT industries, CCTV camera, Laptop, desktop, projector, printer, cartridge, ये सब किसमें है? Q2। AC सिर्फ फ्रिज Q3 में है, फ्रिज भी आ जाएगा देखो थोड़े दिन के बाद, ठीक है। हम ले लेते हैं एक सीसीटीवी, कोई भी ले लो, कैमरा और बया बंडल ले लो, कैमरा फॉर सीसीटीवी सिस्टम,
कुछ कोई डेस्कटॉप वगैरह लीजिए सर यूट्यूब में डेस्कटॉप या प्रिंटर।
और कोई भी ले लो, सबका रूल सेम है। रूल पे आओ, आप अपने पास डेस्कटॉप ले लो, मैं रूल समझा रहा हूं, ठीक है। अभी यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट ले लो, अभी ये ब्रांड का प्रोडक्ट ले लो। अभी हम लोग जब कोई भी प्रोडक्ट पेयर करते थे तो क्या होता था, यहाँ सेल दिस आइटम आता था। देखो सेल दिस आइटम आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है, क्योंकि ये Q2 category है और इसका मेरे पास ऑथराइजेशन नहीं है, इसलिए यहाँ पे सेल दिस आइटम नहीं आएगा। तो Q2 category में ऑथराइजेशन नंबर मस्ट है। क्या है? ऑथराइजेशन नंबर मस्ट है, तो ही आप उस प्रोडक्ट को पेयर कर सकते हो। यहाँ पे दोनों बेच सकता है, ओईएम भी बेच सकता है और रीसेलर भी बेच सकता है, पर रीसेलर के पास ऑथराइजेशन नंबर होना ही चाहिए। यदि रीसेलर के पास ऑथराइजेशन नंबर नहीं है तो वो प्रोडक्ट को पेयर नहीं कर सकता। देखो मेरे पास नहीं आ रहा है, ठीक है, समझ में आ गया। अभी मैं एक दिखाता हूं आपको, देखो सेम कैटेगरी में कैमरा में ही, या डेस्कटॉप की कोई बात कर रहा था, डेस्कटॉप में देख लो, कैमरा में भी मेरे पास ऑथराइजेशन है और डेस्कटॉप में भी है, डेस्कटॉप कंप्यूटर। अभी देखो यहाँ पे एसर में, अब इसका ऑथराइजेशन मेरे पास है, आ रहा है सेल दिस आइटम, क्योंकि इसका ऑथराइजेशन मेरे पास है। सेम दूसरा ब्रांड ले लेता हूं जिसका ऑथराइजेशन मेरे पास नहीं है, जैसे कि आरडीपी ब्रांड या एचपी ले लो, एचपी का ऑथराइजेशन नहीं है मेरे पास, अभी एचपी का खोलता हूं, सेम कैटेगरी में सिर्फ ब्रांड बदल दिया, इसमें सेल दिस आइटम आना बंद हो गया क्योंकि इसका ऑथराइजेशन मेरे पास नहीं है ये ब्रांड का। तो यहाँ पे ऑथराइजेशन मस्ट है, ऑथराइजेशन रहा तो पेयर कर सकते हो। और एक Q2 category का खासियत है, Q2 category में आप नया प्रोडक्ट अपलोड नहीं कर सकते, नया प्रोडक्ट सिर्फ ओईएम अपलोड कर सकता है, आप सिर्फ पेयर कर सकते हो, पेयर भी विथ ऑथराइजेशन, विदाउट ऑथराइजेशन नहीं। समझ में आया? Q1 Q2, पहले Q1 और Q2 का डाउट क्लियर करते हैं, फिर Q3 और Q4 में आएंगे। पारस सर बोलिए।
सर इसमें क्या रखना पड़ेगा? अभी इसमें सेल इन this category आएगा।
हाँ?
अभी ये फोर अभी एचपी का जो लिखा है एचपी इंटेल का तो इससे बात करके वही लेटर पे क्या अपलोड
सर आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। आप लाउड बोलिए सर, लाउड। आपकी आवाज़ बिल्कुल समझ में नहीं आ रही है मुझे, बहुत ध्यान से सुनना पड़ता है आपकी आवाज़ के लिए।
हेलो हाँ आ रही है सर आवाज़।
नहीं आ रही है, समझ में नहीं आ रही है मुझे। प्रशांत सर।
मैं सर ये बोल रहा हूँ कि जो ये।
सर ये बताइए जैसे अभी आपने ये प्रोडक्ट खोल के रखा है एचपी का है ना?
हाँ हाँ हाँ
इसमें रेट आ रहा है दस हजार तीन सौ नौ रुपये तो ये पॉसिबल है इस प्राइस में दे पाएगा?
हाँ। अभी आप ऑर्डर दे के देख लो, कोई बायर को बोलो इसको ऑर्डर दे देने के लिए, देखो वो देता है कि नहीं। नहीं देता है तो ब्लैक लिस्ट में डालने के लिए बता देना।
उसका प्रोसेसर का वर्जन पुराना होगा इसलिए।
नहीं तो ये प्राइस
एक मिनट सर, जो बात कर रहा है उनको बात करने तो बीच में मत बोलो। किसका चल रहा था बात, किसने हैंड रेज किया था प्लीज? हाँ हाँ बोलिए सर, बोलिए।
मैंने किया था सर। तो मैं बस यही कह रहा था कि जो प्राइस डाल देते हैं कम लोग मतलब ये बहुत कम प्राइस डाल देते हैं तो ये किस लिए डाल देते
हाँ आगे जाके आप भी यही करने वाले हो, ये क्लास सीखने के बाद ना जो वो लोग किया है ना वही चीज आप भी करने वाले हो,
हैं? अच्छा अच्छा अच्छा।
ठीक है? तो क्यों कर रहे हो आपको पता चल जाएगा।
ओके।
सिंह सर बोलिए।
हाँ सर क्यू वन और क्यू टू में आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको तो मालूम है ये क्यू वन क्यू टू का ऐसा कोई लिस्ट है क्या?
हाँ कोई नहीं ना सर, आप यहाँ पे सर्च कर लो और ये कैटेगरी बदलता भी रहता है, ऐसा कुछ नहीं, सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाता है।
ओके ओके।
जैसे मुझे अभी चाहिए लैपटॉप नोटबुक, तो लैपटॉप बोल के हम लोगों ने डाल दिया, यहाँ पे सर्च कर दो डायरेक्ट लैपटॉप, तो यहाँ पे आपको सामने बाजू में लिखा आ जाता है ये Q2 है, ये Q3 है, लैपटॉप नोटबुक देखो ये Q2 है, ये Q2 है, ये Q2 है, यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है, ठीक है। पारस सर बोलिए।
सर ये जो आपने बोला वो एचपी का
हाँ
तो उसमें वो ओईएम से क्या लेना पड़ता है कहाँ पर अपलोड करना पड़ता है बाद में दिखाता है कि sale in Q two
आगे बताता हूँ मैं, अभी खाली रूल, मैं आपको अभी रूल, अभी सिर्फ रूल समझा रहा हूँ, बाकी नहीं बताया हूँ, इसके आगे बताऊँगा। जब ऑथराइजेशन मिला तो क्या करोगे, पेयर करके दिखाऊँगा Q2 का प्रोडक्ट, वो सब आगे बताता हूँ।
okay okay sir.
समझ में आ गया Q1 और Q2 में डिफरेंस। अभी आते हैं Q3 एंड Q4। Q3 में यदि कोई प्रोडक्ट Q3 का है, जो अभी आप लोग यूज टू हो चुके हो, बहुत सारे प्रोडक्ट Q3 में था, है ना, एलईडी लाइट ही ले लेते।
एलईडी फ्लोर लाइट Q3 में है ना, Q3 में, Q3 में। Q3 का क्या नॉर्म्स है? यहाँ पे आप प्रोडक्ट नया भी अपलोड कर सकते हो और पेयर भी कर सकते हो, इसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। पर आप प्रोडक्ट वही पेयर कर सकते हो जिसका ओईएम जेम पे नहीं बना है विदाउट ऑथराइजेशन। जैसे कि हम लोग अभी ने, अभी तक हम लोगों ने देखा था, उस ब्रांड का कोई भी एक प्रोडक्ट हम लोग खोल के यहाँ पे चेक करते हैं। जैसे ये वाला ब्रांड है, मान लीजिए कोई भी एक ब्रांड ले लो जिसमें रीसेलर बेच रहा है, तो आपको पता चल जाएगा ये तो ओईएम है, तो इसमें गारंटी है जिसमें ओईएम बेच रहा है। अब जैसे ये वाला प्रोडक्ट इसमें रीसेलर बेच रहा है, ये वाला प्रोडक्ट को कॉपी कर लो। जो जिल्को कंपनी का प्रोडक्ट हम पेयर कर सकते हैं या नहीं, इसमें क्या आ रहा है, ओईएम वेरीफाइड। दैट मीन्स मुझे इस प्रोडक्ट को पेयर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, या नया प्रोडक्ट अपलोड भी करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस ब्रांड से ऑथराइजेशन लेना पड़ेगा। अभी ये कैटेगरी में ये कोई भी, ये ब्रांड का कोई भी प्रोडक्ट हम विदाउट ऑथराइजेशन पेयर नहीं कर सकते। पर इसका मतलब ये नहीं है कि इस कैटेगरी में मैं कोई भी प्रोडक्ट नहीं बेच सकता, बेच सकता हूं जिसमें ऑथराइजेशन की जरूरत ना हो। ऐसे बहुत सारे ब्रांड मिल जाएंगे। अब सूर्या को देख कर लो, दूसरा ब्रांड का जरूर बेच सकता हूं, वो ब्रांड क्यों नहीं बेच सकता, ये भी आपको ओईएम वेरीफाइड है, ये भी ब्रांड नहीं बेच सकते। देख लो दूसरा ब्रांड और बजाज का देख लेते हैं, बजाज में भी लगेगा शायद ओईएम वेरीफाइड, इसको भी सूर्या का देख लिया हम लोगों ने, ये देख लो इकोलिंक, ये ब्रांड का चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पे सूर्या का है, एक सूर्या का देख लिया तो दूसरा देखने की जरूरत नहीं, हर एक प्रोडक्ट में ओईएम वेरीफाइड रहेगा। ये वाला ब्रांड बेच सकते। अब इस ब्रांड का कोई भी प्रोडक्ट ले लो, हर प्रोडक्ट आप विदाउट ऑथराइजेशन बेच सकते हो, क्योंकि इसमें नॉट वेरीफाइड है। ठीक है, तो डिपेंड Q3 में डिपेंड अपॉन ब्रांड, यदि ब्रांड में ओईएम नॉट वेरीफाइड है तो आप प्रोडक्ट विदाउट ऑथराइजेशन बेच सकते हो Q3 में, और नया भी अपलोड कर सकते हो। अभी आते हैं Q4, एलईडी लाइट अभी देख लेते हैं सेम Q4 में कोई ना कोई प्रोडक्ट होगा एलईडी लाइट का Q4 में। कौन सा है Q4 में?
फ्लैश लाइट ऊपर में।
फ्लैश लाइट है ना। Q4 का क्या नाम है? Q4 में चाहे कोई भी प्रोडक्ट हो, चाहे वो ओईएम बेच रहा हो या रीसेलर बेच रहा हो, आपको देखने की जरूरत ही नहीं। आप कोई भी प्रोडक्ट पेयर कर सकते हो विदाउट एनी ऑथराइजेशन। हम ये वाला भी प्रोडक्ट पेयर कर सकते हैं, मुझे ओईएम से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। कौन सा? रोड स्टार। ये ओईएम खुद बेच रहा है ना, आप इस प्रोडक्ट को भी पेयर कर दो, ऑथराइजेशन लगेगा ही नहीं।
ये आप लोगों ने पेयर करते वक्त ध्यान नहीं दिया होगा, अभी ध्यान दोगे तो पता चलेगा। मुझे यहाँ पे जब हम लोग कोई प्रोडक्ट पेयर कर रहे थे तो ऑथराइजेशन मांग, नंबर मांग रहा था ना। अब इसमें देखो ये Q4 का आइटम है ना, अब इसमें ऑथराइजेशन नंबर मांग रहा है क्या, देखो पेयर करते वक्त आ रहा है क्या कहीं ऑथराइजेशन का डिटेल्स यहाँ आता था, आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। क्यों? क्यों Q4 category के लिए ऑथराइजेशन लगता ही नहीं। कोई भी प्रोडक्ट आप पेयर कर सकते हो, कोई भी ब्रांड का, इसके लिए कोई ऑथराइजेशन नहीं लगता। समझ में आ गया Q1, Q2, Q3, Q4 में डिफरेंस। अभी आते हैं फिर से मैं Q2 पे। Q2 का प्रोडक्ट का ऑथराइजेशन नंबर मिला तो डालोगे कहाँ पे? अच्छा, इसी का भी देख लेते हैं। डेस्कटॉप कंप्यूटर का ही कोई सर बता रहे थे तो उनका डेस्कटॉप कंप्यूटर का ही बता देता हूं मैं। डेस्कटॉप कंप्यूटर, ठीक है, हो गया डेस्कटॉप कंप्यूटर का। अभी यहाँ पे Q2 में है, यहाँ पे मेरे पास मैंने बताया मेरे पास सिर्फ एसर के कोई भी प्रोडक्ट है तो मेरे इसका कैसे पता चलेगा इसका ऑथराइजेशन नंबर मेरे पास है कि नहीं। और यदि नंबर मिला, अभी नहीं है, एचपी का मेरे पास ऑथराइजेशन नंबर मिल गया तो मैं कैसे इनपुट करूंगा, तो वो है यहाँ पे जाओ माय अकाउंट, ऑथराइजेशन नंबर डालने के लिए यहाँ पे जाना है। यहाँ पे मिलेगा आपको सेलर पैनल, देखो सेलर पैनल, या इसको रीसेलर पैनल भी बोलते हैं, रीसेलर पैनल। अभी जो भी ब्रांड का आपको मिलेगा, कौन से कैटेगरी में, desktop computer, desktop computer, okay, कौन सा ब्रांड, मुझे एचपी का मिला तो एचपी का डाल दो नंबर, ये नंबर मुझे मिला, ये नंबर सही है तो ऑटोमेटिकली जेम बता देगा रिक्वेस्ट इनवैलिड ऑथराइजेशन, मतलब ये नंबर गलत है। सही होता तो आ जाता और आपको यहाँ पे दिखना चालू हो जाता और आप बेच सकते थे। मेरे पास देखो इतने सारे ऑथराइजेशन है, सीसीटीवी का भी है, डेस्कटॉप कंप्यूटर का भी है। अब मैं बेच सकता हूँ, मार्केट में जाकर दिखाता हूँ। चाहे सीसीटीवी बोल दो या डेस्कटॉप कंप्यूटर बोल दो। डेस्कटॉप कंप्यूटर मैं अभी एसर के कोई भी प्रोडक्ट बेच सकता हूँ, क्योंकि उसका ऑथराइजेशन नंबर मेरे पास है। ये वाला है, ये वाला प्रोडक्ट मैं पेयर करना चाहता हूँ। क्लिक करो, Q2 का प्रोडक्ट नया तो डाल नहीं सकते, सिर्फ़ पेयर कर सकते। यहाँ पे मुझे सेल दिस आइटम मिल रहा है, क्योंकि ऑथराइजेशन नंबर है सेल दिस आइटम. ओके, देखो ऑथराइजेशन नंबर ऑटोमेटिकली जो उधर है वो इधर मुझे दिखना चालू हो जाएगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। आ गया, पूरा डिटेल्स आ गया। और यहाँ पे डिटेल्स आना है, कितना बेचना चाहते हैं, तो मैं थर्टी नाइन थाउज़ेंड में बेचना चाहता हूँ। आ गया थर्टी नाइन थाउज़ेंड। कहाँ बेचना चाहते हैं? तो महाराष्ट्र में। कितना क्वांटिटी? एक ही, मिनिमम भी एक, मैक्सिमम एक, seven percent. Review terms and condition, same pair करने का प्रोसेस, सिर्फ़ ऑथराइजेशन नंबर यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। वाई देखो आ गया, great, your product is successfully uploaded and will be published बता रहा है। अभी ओईएम अप्रूवल के लिए नहीं गया, क्योंकि ओईएम ने मुझे ऑथराइजेशन डाल के रखा है, इसीलिए डायरेक्ट मेरा भी पब्लिश्ड हो जाएगा। समझ में आ गया? तो मैंने यहाँ पे आपको दोनों चीजें बताया, Q1, Q2, Q3, Q4 में डिफरेंस, और Q2 में ऑथराइजेशन नंबर डालते कैसे हो और Q2 का प्रोडक्ट पेयर कैसे करते हो। बोलिए महिपाल सर।
सर जैसे एसर वाले ने आपके जैसे दस लोगों को ऑथराइजेशन नंबर दिया होगा तो वो दसों का नंबर अलग अलग होगा।
हाँ, सबका नंबर अलग होगा।
ओके।
आप मेरा नंबर ले लेंगे तो आपको बोलेगा already exist.
Okay.
Yuvraj sir,
Sir ये क्यू वन क्यू टू का चक्कर सिर्फ प्रोडक्ट में है, सर्विस में नहीं।
सर्विस में कुछ नहीं,
ओके सर.
सिर्फ प्रोडक्ट, सिर्फ प्रसाद सर।
सर ये जैसे एसर का आपके पास ऑथराइजेशन सर्टिफिकेट था तो आपने सर वो पेयर कर लिया।
हाँ,
और अगर किसी थर्ड पर्सन को पेयर करना है जिसके पास ऑथराइजेशन नहीं है तो वो नहीं कर पाएगा क्या उसका भी
नहीं कर सकता, नहीं नहीं, सवाल ही नहीं, कोई ऑप्शन नहीं।
कोई ऑप्शन नहीं?
Q two category में जो भी है विदाउट ऑथराइजेशन काम ही नहीं कर सकते।
सर सीसीटीवी कैमरे का ऑथराइजेशन है वो एक बार करके बताएँगे?
सीसीटीवी कैमरा में भी सेम
वो एक बार करके बताएँगे प्लीज
सेम प्रोसेस अलग कुछ नहीं है सेम ऑथराइजेशन है सेल दिस आइटम आएगा, नहीं है तो नहीं आएगा। जैसे मेरे पास अभी हाई फोकस कंपनी का है, देख लो। उसका मेरे पास ऑथराइजेशन है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। यहाँ पे मुझे आएगा, दूसरे ब्रांड में मुझे नहीं आएगा, बंडल वाले में है। सिर्फ़ सेल रिसीव आइटम आया तो पेयर करने का प्रोसेस तो आप लोगों को पता ही है।
जी।
अब इसमें high focus high focus tool kit वाला है क्या? सीसीटीवी कैटेगरी बदल तो नहीं दिया इन्होंने? यही है सर, चलो देखते हैं। ब्रांड में डाल देते हैं ना हाई फोकस। अब इसका ऑथराइजेशन मेरे पास है,
यस यस
अब इसका कोई भी प्रोडक्ट हम लोग पेयर कर सकते हैं। सेल दिस आइटम आ रहा है, पेयर कर सकते हैं, दूसरे ब्रांड में नहीं आएगा।
ओके।
विशाल सर,
सर जो Q2 है उसमें रीसेलर्स ऑथराइजेशन लेके कर सकते हैं?
हाँ ऑथराइजेशन लेके ही कर सकते हैं, वही तो मैं बता रहा हूँ, विदाउट ऑथराइजेशन नहीं कर सकते। ठीक है,
ओके सर और सर Q3 में जो ये मतलब OEM वाला है उसका भी ले सकते
वो वही तो ऑथराइजेशन उसमें भी, हाँ
ऑथराइजेशन रीसेलर्स।
भारत सर
सर ये ऑथराइजेशन लेने के लिए उसको पैसे देने पड़ते हैं किसी के भी?
डिपेंड, वो तो ओईएम की, ओईएम का ऊपर है ना सर। आपको विदाउट पैसे भी दे सकता है, आपको जो ऑर्डर मिलने वाला है ऑर्डर आप भेज दोगे, जो मैं आपको यदि आपने मुझे ऑथराइजेशन दिया तो मैं आपको सौ सीसीटीवी कैमरा का ऑर्डर दूँगा, तो भी आपको दे सकता है। डिपेंड आपका और ओईएम के बीच का बात है।
ओके ओके।
युवराज सर,
सर ये ऑथराइजेशन वैलिड होता है सिर्फ पर्टिकुलर मॉडल नंबर पे या फिर पूरा का पूरा कंपनी पे?
ये नहीं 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 पूरे कैटेगरी के लिए, उस कैटेगरी। अभी देखो मैंने सीसीटीवी डाल दिया तो मैंने हाई फोकस बोल के डाल दिया, अभी हाई फोकस के 220 प्रोडक्ट है, कोई भी प्रोडक्ट पेयर कर सकता हूँ, ये वाला भी, ये वाला भी।
और हम्म, और ये पर्टिकुलर टाइम के लिए मिलता है या फिर साल दो साल बाद?
वो तो डिपेंड ओईएम के ऊपर है। ओईएम मुझे अभी तुरंत निकाल दिया तो मुझे तुरंत बंद हो जाएगा,
ओहो।
और वो यदि रख दिया तो रख दिया। अभी एसआर वाले ने 2019 में मुझे ऑथराइजेशन दिया था एक साल के लिए, अभी तीन साल हो गया, अभी तक निकाला नहीं है, तो अभी तक मैं, मेरे, मुझे सेल हो रहा है।
अच्छा अच्छा।
तो डिपेंड ओईएम के ऊपर सब कुछ।
ठीक है।
सेन गुप्ता सर।
हाँ सर तो इसके हिसाब से सर दो टाइप ऑथराइजेशन हो गया क्या एक थ्रू कोड और एक जो हम कैटलॉग अप्लाई करेंगे वो जेम के थ्रू वो करेगा।
वो Q3 के लिए अलग है Q2 के लिए अलग है। Q2 में ऑथराइजेशन कोड ही लगेगा और Q3 में मैनुअली OEM आपको अप्रूवल देगा,
ओके कोड अच्छा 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 क्यों हम्म। अच्छा अच्छा समझ गए सर।
तो जेम पे ही देगा।
क्या कोड क्या सर?
तो Q3 category का हम लोग कल के लेक्चर में मैं आपको बताऊँगा कैसे OEM का प्रोडक्ट OEM को दिखता है, आपका OEM का कोई भी प्रोडक्ट डालते हो तो OEM को कैसा दिखता है और OEM उसको अप्रूवल कैसे देता है, कल मैं आपको लाइव करके बताऊँगा। शिव प्रसाद सर बोलिए।
सर ये मान लीजिए कोई सेलर है जिसके पास किसी भी ब्रांड का ऑथराइजेशन है नहीं, वो क्यू टू CATEGORY के फिर उसको ऑर्डर लेना है तो वो कैसे ले पाएगा सर?
हाँ, बिड टेंडर बनाओ।
ओके, लिंक नहीं बन सकता उसका।
सर हाँ, अमित सर।
सर क्यू फोर का थोड़ा नॉर्म्स बताओगे सर वर्बली बस।
Q4 पे कुछ भी आपको विदाउट कोई भी ऑथराइजेशन नहीं लगता, कोई भी प्रोडक्ट आप बेच सकते हो without any authorisation.
Okay sir, okay, thank you. Okay.
Vishal sir
Sir suppose हमारे पास किसी ब्रांड का ये ऑथराइजेशन है, ठीक है, और हमें ऑर्डर आया और उसने ऑथराइजेशन रिवोक कर लिया, तब क्या होगा sir?
कोई प्रॉब्लम नहीं, ऑर्डर आने के बाद कर लिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं, order तक नहीं होना चाहिए।
Okay sir, thank you sir. Okay sir.
एसएस
सर आप ये कह रहे हैं कि Q2 के लिए हमको मैनुअल मिलता है और Q3 के लिए थ्रू जेम आप कल बताने वाले हैं, ऐसा?
हाँ, जेम में कैसे अप्रूव करके देता है। एक बार यदि आपका अप्रूव करके दे दिया तो फिर से आप भी कोई भी प्रोडक्ट उसका उस ब्रांड का उस कैटेगरी का अपलोड कर पाओगे।
दैट इज फॉर Q3।
वो Q3 के लिए
Q2 के लिए we have to get manual from OM.
authorisation number must है, उसमें ऑथराइजेशन नंबर लगता है। Q3 के लिए ऑथराइजेशन नंबर नहीं लगता।
हाँ, OM, OM से मिलेगा हमको मैनुअल।
हाँ हाँ हाँ, और आप नंबर डालोगे तो ऑटोमेटिकली वो सेल दिस आइटम दिखना चालू हो जाएगा।
ओके, ओके।
महिपाल सर
सर आपने अभी बताया कि Q2 में अगर ऑथराइजेशन नहीं है तो उसको बीडिंग में पार्ट लेना पड़ेगा, वो, वो आप बाद में सिखाओगे?
बीड में, हाँ बीड से मैनेज कर बाद में वो बायर में सिखाऊँगा ना, फिर वो बायर का पार्ट है ना, बीड कैसे करते हैं।
ठीक है।